तो welcome guys, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने प्यारे यूट्यूब चैनल हर्ष डाकराय में। तो गाइस आज मैं लेके आ चुका हूँ फिर से आपके लिए एक Pokemom Last Episode की वीडियो। तो गाइस मुझे पता है कि मैं एक वीडियो डालता हूँ, उसके बाद कुछ पोकेमोन की थ्योरीज की या फिर एनिमे के रिलेटेड वीडियो डालता हूँ। तो गाइस मुझे वॉच टाइम बहुत ज़्यादा कम आ रहा है, इसलिए मैंने आप सबके हैसियत के लिए, मतलब आप सबकी खुशी के लिए और मेरी खुशी के लिए ये जल्दी डाल दी। तो गाइस इस वीडियो में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी, क्योंकि एक दिन में स्टोरी लिखना बहुत बड़ी बात होती है। मतलब मेरे गाइस सोचो पेपर चल रहे हैं और गाइस मैंने ऊपर से टाइम निकाल के आपके लिए ये वीडियो बनाई है, तो इसको ज़रूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की ऑसम वीडियो को। तो गाइस जो अपना ऐश है गाइस, उसने चार बैजेस जीत लिए हैं, मतलब वो डायनामैक्स सीजन में आ गया है। पर उसने अभी कोई नया पोकेमोन तो नहीं पकड़ा है, पर गाइस अभी उसने चार जिम लीडर्स को हरा दिया है। फिर गाइस जो अपना ऐश है वो अपनी उस जिम लीडर को बाय करके, जो कि उसे पसंद करती है, वो उससे गाइस वहाँ से चला जाता है। तो गाइस ऐश चलते चलते देखता है कि उसके उसे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। तो गाइस वो जाता है और वहाँ कुछ हमें एक रेस्टोरेंट होता है जहाँ वो खाना खाता है। गाइस उसे बहुत भूख लग रही होती है, वो थोड़ा खाना खाता है। और गाइस उसके पास में ही ना गाइस एक आदमी बैठा होता है जो कि रो रहा होता है। ऐश को पता ही आपको सवाल ऐश को कितनी उठ है, तो ऐश उसके पास जाता है और उसे उसके परेशान होने का राज पूछता है। तो वो उसे बताता है कि मैं एक अच्छा मतलब मैं एक अच्छा ट्रेनर नहीं हूँ, मैं जब देखो हारता रहता हूँ, जब देखो नहीं है, मतलब जब देखो मैं बेकार सा ट्रेनर हूँ और मुझे ट्रेनर होने का कोई हक नहीं, इसलिए मैं अपने सारे पोकेमोन को मतलब रिलीज़ कर दूँगा। तो ऐश उसे मनाता है, उसे कॉन्फिडेंस देता है और गाइस ऐश उसे ट्रेनिंग भी देता है। फिर गाइस फिर मैं आपको क्या बताऊँ, ऐश की किस्मत, वो निकलता है अगला जिम लीडर डायनामैक्स रीजन का। ऐश काफ़ी खुश होता है और गाइस वो ग्रास टाइप में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होता है, इसलिए वो ऐश से मुकाबला करने के लिए मान जाता है। और गाइस उस ट्रेनर का अपना ही एक होटल होता है, मतलब जिम लीडर का होटल। तो ऐश वहाँ आराम करता है। तो गाइस वो ट्रेनर उसे कहता है कि हम डबल पोकेमोन मुकाबला करेंगे, मतलब हम सिर्फ दो पोकेमोन का मुकाबला करेंगे और एक ही बैटल में। मतलब आपको समझ आ ही होगा ना, डबल पोकेमोन मुकाबला जैसे उसने ऑरेंज लीग के सफ़र में किया था फोर्थ जिम में, वैसे ही। तो गाइस ऐश ऐश जो है वो होटल में आराम करता है और अपने बैटल के लिए आ जाता है। तो गाइस जब वो ट्रेनर है वो चुनता है वेनासोर और सेप्टाइल को। और गाइस मज़े की बात यह थी कि उसके सेप्टाइल के गले में एक मेगा स्टोन लटका होता है, मतलब कि वो मेगा इवॉल्व कर सकता है। ऐश डर जाता है और ऐश अपने फ़ायदे के लिए चुनता है सबसे पहले अपना चारिज़ार्ड, उसके बाद अपना ड्रैगनाइट, मतलब ऐश के दोनों पोकेमोन बढ़िया हैं। तो गाइस मैच शुरू होने से पहले उसका सेप्टाइल मेगा इवॉल्व कर जाता है और गाइस जो उसका वीनसोर है वो गाइस ऐश के ड्रैगनाइट को वाइन विप से पकड़ लेता है। और गाइस जो सेप्टाइल है वो चारिज़ार्ड को एक लीफ स्टॉर्म मारता है, चारिज़ार्ड पीछे जाकर गिरता है। और ड्रैगनाइट बहुत मुश्किल से अपने को छुड़ाता है और वीनसोर को हवा में ले जाके ग्रैंड स्लैम मारता है। पर सेप्टाइल वीनसोर को बचा के ड्रैगनाइट के मुंह पे एक ड्रैगन क्लॉ मारता है, इससे ड्रैगनाइट बहुत घायल होता है। चारिज़ार्ड ये देख नहीं पाता और फटाफट ड्रैग फायर ब्लास्ट अटैक करता है, जो कि सेप्टाइल डॉज करता है और वो अटैक जाके वीनासौर को लग जाता है। वीनासौर थोड़ा पीछे हो जाता है और वीनासौर सोलर बीम से अटैक करता है। तो गाइस सेप्टाइल भी सोलर बीम अटैक करता है और दोनों सोलर बीम मिक्स होकर कंबाइंड सोलर बीम बनते हैं जो कि सीधा जाके ड्रैगनाइट को लगता है। ड्रैगनाइट बहुत मतलब बहुत ज़्यादा घायल होता है और ड्रैगनाइट गिरने से पहले मतलब वो मतलब गिरने ही वाला होता है, गिरने से पहले वो एक बहुत बड़ा हाइपर बीम वीनासौर के ऊपर कर देता है। मतलब दोनों ही गेम से बाहर हो जाते हैं, ड्रैगनाइट और वीनासौर हार जाते हैं और बचते हैं सिर्फ मेगा सेप्टाइल और चारिज़ार्ड। तो ऐश बिना वक्त गवाए अपने चारिज़ार्ड को मेगा इवॉल्व होने के लिए कहता है और वो वाई बन जाता है। फिर दोनों में काफ़ी अच्छा बैटल होता है। जो कि अपना सेप्टाइल है वो सोलर बीम करता है और ऐश का चारिज़ार्ड मतलब ओवर हीट करता है। फिर गाइस जो अपना सेप्टाइल है वो गाइस चारिज़ार्ड को पकड़ लेता है और एक बहुत खतरनाक फ्रेंजी प्लांट करता है जिससे चारिज़ार्ड बहुत घायल होता है और चारिज़ार्ड गुस्से में आ जाता है और एक बहुत पावरफुल ब्लास्ट बर्न फायर करता है जिससे सेप्टाइल गेम से बाहर हो जाता है। और गाइस वो जिम लीडर ऐश को शाबाशी दे के उसको उसका बैच दे देता है और ऐश अपना पांचवा बैच जीत जाता है। और गाइस ऐश अपने बैच को देख के काफ़ी खुश होता है और गाइस उस बैच को लेके अपने अगले जिम के सफ़र पर निकल जाता है। पर गाइस अगले जिम के सफ़र पे उसे गाइस एक बैटल टेंट दिखता है जहाँ की मुकाबला हो रहा होता है। जब ऐश अंदर जाता है तो वहाँ से पता चलता है कि उसे एक ट्रेनर से मुकाबला करना होगा जो कि अब तक हारा नहीं है। ऐश को उठ पड़ती है और ऐश मुकाबला करने के लिए चला जाता है और वो ट्रेनर कहता है, उस ट्रेनर का नाम होता है एडी, और एडी उसे कहता है कि हम तीन दो दो पोकेमोन का मुकाबला करेंगे और वो भी सीधा सीधा। तो गाइस जो वो ट्रेनर है वो सबसे पहले अपने अर्सलिंग को चुनता है और ऐश अपने लुकारियो को चुनते हैं, बहुत आसानी से अर्सलिंग को हरा देता है। फिर गाइस वो ट्रेनर पागल हो जाता है और भेजता है अपने पोकेमोन को जो कि होता है सबसे पावरफुल पोकेमोन, सबसे खतरनाक पोकेमोन ग्याराडोस। सॉरी, हाँ अपने ग्याराडोस को भेजता है वो। पर गाइस एंड मौके पर उसका ग्याराडोस मेगा इवॉल्व हो जाता है और गाइस वो उसको उसको सॉरी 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 बिल्कुल रियली सॉरी उसका उसका जो ग्याराडोस है वो डायनामैक्स हो जाता है। फिर गाइस ऐश अपने चारिज़ार्ड को भेजता है, मेगा इवॉल्व करता है, मतलब बैटल बड़ा तगड़ा चलता है। पर गाइस ऐश का चारिज़ार्ड ग्याराडोस को हरा देता है और ये मैच ऐश जीत जाता है। ऐश को ट्रॉफी मिलती है जो कि ऐश प्रोफेसर ओक को पार्सल कर देता है और ऐश इस मैच को फिर गाइस जो ऐश है वो अपना जो ट्रॉफी है वो प्रोफेसर ओक को भेज देता है। फिर ऐश निकल पड़ता है अपने अगले जिम के सफ़र पर। पर गाइस आज की एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.